दोस्तों आपका स्वाग थे हमारे चलिए टेक्निकल जोतिश में तो जियोनी ने उनका इंडियन मार्केट में लांच कर दिया है जियोनी का जियोनी मैक्स तो आज इस सुडियो को लास तक जरू दिखते रहे हैं अन्त में बताऊंगा यह फोन आपको लेना चाहिए नहीं इस पहले हम बात करें इस फोन के डिस्प्ले की दो डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है जो के डियूल कैमेर अभी आपके सकते साथ आपको पाच में बसल के सेल्फी देखने को मिल जाते है प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर आपको वो इतना अच्छा देखने को नहीं मिलता अगर आप गेमिंग वह गेरा करते तो इस फोन को बिल्कुल भी ना देखे क्योंकि इस मैपको देखने मिल्या था स्प्रेक्टम का प्रोसेजर जो क्या आपको डेली हो जिसमें आपको कुछ नहीं कुछ आपको इतना महसुस नहीं होगा जैसे ही आप कुछ हारे टास्क करते हैं विससे ही आपको कुछ लाक्स होगेरा महसुस होंगे जिसके कारण अगर आप यह भी जिसके लिए फोन करें रहे तो मैं आपको स्टेश्ट करूंगा यह बिल्कुल भी ना करें क्योंकि आपको इतनी पफोर्मस इस इतनी आच्छा आपको देखने को नहीं का जो वेट है वह है 185 ग्राइम जो कि अच्छे बात है साथ इसाथ पीछे के जो साइड है वो प्लैस्टिक है साथ इसाथ आपको आगे तरफ 2.3 डी कर उड़ गलास देखने को मिल जाते है मतलब करो नहीं देखने को मिल जाती है तो इस फोन में आपको ड्यू ड्रॉप साथ के साथ देखने को मिल जाता है जो कि फोन ट्रेंड फोन आपको दिखने में लगता है आप ओ इधर आप यह messaging कि फोन हात में लोगी तो आपको महिसूस भी नहीं होगा कि फोन 505-608 में आया है यह फोन 6000 कह Keeping be n arrow गया जो कि अच्छे बात है साध यसाथ जिवत अई सथ इस फोन को three colors में launch के आई जोक एक अच्छे बात है तो दोस्तों अगर आप इस फोन के पास लेना चाते हो तो अगर यह फोन अप लेना चाहते हो अगर आपको बैडरी के बैटरी के लिए और आप फोन ये लेना चाते हो बैटरी के लिए तो आप ले सकते अगर आप performance के प्रश्च करें सकते हैं तो मैं आपको स्ट्रेश्ट करूंगा आप वह भी फोन ले सकते हैं जो कि